नोटिफिकेशन जो टेक्नीशियन में वैकेंसी इंक्रीज की गई है तो हम लोग ये भी आशा करते हैं आरआरबी जेई की भी वैकेंसी इंक्रीज होने वाली है। शायद हो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, जब तक नोटिफिकेशन ना आ जाए हम लोग कुछ कह नहीं सकते। फिलहाल हम उम्मीद करेंगे कि आरआरबी जेई की भी पोस्ट इंक्रीज हो। तो यहाँ पे आपके पास नोटिफिकेशन आपके पास आ रखा है, दैट इज आपके पास गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री द्वारा आपने आपका एक नोटिफिकेशन है जो आपके पास आया हुआ है और ये कह रहा है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड पब्लिश जो आपके पास ऑलरेडी हो चुका है। यहाँ पे टेक्नीशियन ग्रेड थ्री में जो 9144 पोस्ट था उसको बढ़ा के चौदह पोस्ट किया गया, यानी दुगना कर दिया गया है लगभग आप कह सकते हैं नौ लगभग लगभग आप दुगना नहीं कह सकते, मतलब आपका इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रहा है, परसेंटेज आप निकाल लीजिएगा। 22 कैटेगरीज के अंदर आपके पास वैकेंसी को इंक्रीज कराया गया है। और कुछ इंपॉर्टेंट बात जो ये है कि link of submission of online existing and new eligible candidate, मतलब अगर आपसे ये पोस्ट छूट गई हो और आपके पास आईटीआई है और आपने फुलफिल नहीं किया था तो आपके लिए भी ये पोस्ट क्या होगा, फिर से खुलेगा, आप फॉर्म भर सकते हैं। एग्जिस्टिंग कैंडिडेट जो ऑलरेडी रजिस्टर हैं उनके लिए भी और जो नए कैंडिडेट अब रजिस्टर होना चाहते हैं उनके लिए भी। दो दस दो हजार चौबीस से आपका ये ओपन होगा सोलह दस दो हजार चौबीस तक के लिए, जो कि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक। उसके बाद पंद्रह दिन के बाद आपको आपको फिर दिया जाता है मॉडिफिकेशन का टाइम, यानी पंद्रह दिन के बाद आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि मॉडिफिकेशन के लिए ढाई सौ रुपए लिए जाते हैं, जैसा आपके पास पहले हो रहा था वैसा अभी भी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसमें कोई दूसरा चेंज नहीं है, मॉडिफाई ऐसा फॉर्म भरिएगा कि मॉडिफिकेशन ना करना पड़े। अगला बात करें मॉडिफिकेशन ऑफ पेमेंट के लिए आपको बताया ही मैंने ढाई सौ रुपये लगेगा, जो कि सत्रह दस दो हजार चौबीस से इक्कीस दस दो हजार चौबीस के लिए आपके पास ओपन होगा। आपके पास अगर आपको देखना है तो आप इस जो बाईस आठ दो हजार चौबीस का इस सभी डिटेल के लिए आप बाईस आठ दो हजार चौबीस का नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे, वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा क्या-क्या कंडीशंस थी, जिसका नोटिफिकेशन नंबर आपके पास ये है टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के स्टैंडर्ड के अनुसार आपको सारी चीजें। अगर आपके पास कोई क्यूरीज रह रही है इन नंबर्स पे कॉल करके आप मदद ले सकते हैं। अब कई सारी दिक्कतें आ रही हैं बच्चों को कि सर क्या किया जाए टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के लिए, टेलीकम्युनिकेशन के लिए आपके पास आया तो दोस्त देखो यहां पे ग्रेड थ्री की बात की गई है, जहां पे ग्रेड वन की बात की गई होगी वहां पे ग्रेजुएशन लागू होगा। ठीक है, ग्रेड थ्री की बात की गई है तो मैट्रिकुलेशन एसएससीएल प्लस आईटीआई होना चाहिए, यानी टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स में, वायरमैन में matriculation in SSC in the mention above trade, in trade में होना चाहिए आपके पास, कंप्लीट एक्ट अप्रेंटिसशिप के साथ होना चाहिए, है ना, और या तो टेन प्लस टू फिजिक्स और मैथ से आपके पास होना चाहिए। तो ये सारा डिटेल मैं आपको भिजवा दूंगा, ये टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन ज्वाइन कर लीजिएगा, ये सारे नोटिफिकेशन मैं आपको भिजवा दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पे, वहां पे जाके आप सारा अपना मैट्रिक अपना क्वालिफिकेशन चेक कर लीजिएगा।
ऑलरेडी ये मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूं और कई लोग भर चुके हैं, तो ये डिस्कस है। अब यहां पे एक और बात जो आपको मेरे को बतानी थी उसी नोटिफ इसी नोटिफिकेशन के रिकॉर्डिंग कि आपके पास क्या कहा गया है कि वैकेंसी आपकी इंक्रीज की गई है, इतना आपके पास हुआ है अट्ठारह कैटेगरीज के अंदर। इसका notification number C E N zero दो हजार चौबीस रिवाइज वैकेंसी आपके पास आएगा ग्रेड बी का, है ना। एनेक्सर बी में आप देखेंगे ये जो रिवाइज वैकेंसी होगा वो एनेक्सर बी में आपके पास होगा। ये मैं पूरा डिटेल आपको भिजवा दूंगा। मेरा काम था आपको इन्फॉर्म करना कि आप किसी चीजों, किसी इंफॉर्मेशन से वंचित ना रहें, ठीक है। यहां पे आओ, यहां पे देखो, the existing candidate will also given the opportunity, जो आपने रजिस्टर कर लिया उनको भी अपॉर्चुनिटी दिया जाएगा कि वो अपने आरआरबी जोन प्रेफरेंस को भी क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपने पिछली बार भर लिया था और आपको यह समझ में आया अरे मेरे को इस जोन से नहीं अगले जोन से भरना चाहिए था, किसी और जोन से भरना चाहिए था, तो आपके पास ये चांस है, आप भर सकते हैं और जोन बदलने के लिए आपसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा। वर्कशॉप, अब अब अगर आप प्रेफरेंस को भी बदलना चाहते हैं, जैसे कई लोग वर्कशॉप में गए होंगे, कई लोग पीवे में, कहीं अलग-अलग प्रेफरेंस बदले होंगे, वो भी आप बदल सकते हैं अलग-अलग कैटेगरीज के अंदर, है ना। द लिंक मॉडिफिकेशन जो होगा वो आपके पास लाइव पीरियड में हो जाएगा, तो इस वाले पंद्रह दिन के अंदर वाले में मत जाइएगा, वरना वहां पे आपका मॉडिफिकेशन फीस लगेगा। ये जो मैंने आपको डेट बताया है इस डेट के अंदर रहेंगे तो आपका कोई भी फीस नहीं लगेगा। कौन सी डेट मैंने बताई आपको? ये वाली डेट जो मैंने आपको बताई है, इस डेट के अंदर आपके पास कोई भी फीस नहीं लगेगा। कौन सा? दो दस दो हजार चौबीस से सोलह दस दो हजार चौबीस के बीच में, ठीक है। तो ये सारी डिटेल मैंने आपसे शेयर कर दी। आप किसी इंफॉर्मेशन से वंचित रहें तो ये अच्छी बात नहीं है, कल को आपको पता चले। इस वजह से मैं समय-समय पे आपको इंफॉर्मेशन देता रहता हूं, बताता रहता हूं। सारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन सारी डिटेल मैं आपको दे दूंगा। अगर आपको लगता है कि आपके पास अप्रेंटिसशिप है और ट्रेड से आप मेंशन करते हैं, आईटीआई आपके पास है, तो बिल्कुल आप भर सकते हैं, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़िए, नॉन टेक और टेक दोनों को एक साथ लेके चलिए, क्योंकि बिना टेक के आपके पास क्वालिफाई होने का चांस नहीं रहेगा। सीबीटी टू आप इसमें भी फिर से क्या हो जाएंगे, फंस जाएंगे। तो मेहनत ऐसा करिए, एक बार करिए, अच्छे से करिए, बार बार करने की आवश्यकता ना पड़े। Best of luck.